हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल EXAMATIC STUDY पर। तो गाइज़, जिस भर्ती का हमें बरसों से इंतज़ार था वो घड़ी आ चुकी है, वो भर्ती आ चुकी है, यानी SSC CGL 2020 की भर्ती का नोटिफिकेशन आपका आ चुका है। काफ़ी बड़ी खबर है, काफ़ी खुशखबरी है। तो गाइज़, इसका OFFICIAL NOTIFICATION आ चुका है SSC CGL 2020 का। एक ही वीडियो में सारे डाउट क्लियर करने वाला हूं। और जो आपकी टोटल वैकेंसी आई है 6506, ठीक है गाइज, एक ही वीडियो में पूरी डिटेल बताने वाला हूं। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, इसी तरह की वीडियो पाने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलना गाइज। ठीक है गाइज, देख लेते हैं पूरी जानकारी, एक ही वीडियो में पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। कब से आपके फॉर्म स्टार्ट होंगे, कब से आप, कब आपकी लास्ट डेट रहेगी, कब आपका एग्ज़ाम होगा, टीयर 1, टीयर 2, टीयर 3, आपके पेपर का मोड क्या रहेगा, एज क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, कंप्लीट डिटेल आपको एक ही वीडियो में मैं देने वाला हूँ। ठीक है गाइज, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। ठीक है गाइज, बढ़ लेते गाइज आगे पूरी जानकारी देख लेते हैं। तो गाइज OFFICIAL NOTIFICATION आपके सामने है, आज ही के दिन ये अपलोड हुआ है 29 दिसंबर 2020 को। तो गाइज ये एसएससी का OFFICIAL NOTIFICATION आ चुका है, देख लेते हैं पूरी जानकारी, क्या क्या जानकारी आपकी दी गई है। तो गाइज यहाँ पर देख लेते हैं आपका डेट भरने का ऑनलाइन कब से स्टार्ट हो रहा है, 29/12/2020 से 31 जनवरी तक, यानी कि आज की तारीख से आप फॉर्म को भरना स्टार्ट कर सकते हो और 31 जनवरी तक आप लोग भर सकते हो फॉर्म को। दोस्तों मैं तो यही कहना चाहूँगा आप 31 से पहले ही भर लेना, वरना आपको एसएससी सीएचएसएल की तरह आपको प्रॉब्लम हो सकती है। काफ़ी बच्चे फॉर्म नहीं भर पाए थे, बाद में साइट को बिजी होने के कारण बच्चे फॉर्म नहीं भर पाए थे। ठीक है गाइज, आगे जानकारी देख लेते हैं। तो गाइज आगे क्या दिया गया है यहाँ पर, लास्ट डेट आपकी क्या है, 31/1/2021। ठीक है guys, last date and for making online payment, payment की लास्ट डेट क्या है, 2 फरवरी। ठीक है गाइज, लास्ट डेट एंड चालान की डेट क्या दी गई है, 4 फरवरी। ठीक है गाइज, आगे देख लेते हैं क्या जानकारी दी गई है। आपके जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होंगे उनकी तारीख कब से शुरू हुई है, 29/5, यानी यह आपका जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, मई में आपके एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे। 29 मई से एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे और आपके ये चलेंगे 7 जून तक। ठीक है गाइज, आगे बढ़ लेते हैं। अगर आपका डिस्क्रिप्टिव होगा, टायर 2 होगा, उसका नोटिफिकेशन आपको बाद में दे, दे दिया जाएगा एसएससी के द्वारा। आगे देख लेते हैं क्या जानकारी दी गई है गाइस।
तो गाइज मैं आपको एक बात बता देता हूँ, IB, CBI inspector, excise inspector, income tax officer, examiner, group B, group C की सारी पोस्ट आपकी सीजीएल के थ्रू ही निकलती है। ठीक है गाइज, आगे जानकारी देख लेते हैं। जो आपका पे लेवल एट रहेगा, इसमें जो आपकी सैलरी रहेगी वो सैंतालीस हज़ार से लेकर डेढ़ लाख डेढ़ लाख तक आपकी जा सकती है। ठीक है गाइज, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए। आगे देख लेते हैं क्या क्या आपकी एज लिमिट है। अगर बात की जाए असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर, तो गाइज इसमें क्या है, आपकी तीस से ज़्यादा उम्र नहीं होनी चाहिए। तो गाइज अब बात कर लेते हैं आपकी असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर, इसमें भी आपकी उम्र तीस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ठीक है गाइज, और ये आपके मिनिस्ट्री है, ये आपके डिपार्टमेंट है, Indian audit account Indian audit account department under CA and AG, Indian audit account department under CA and AG. ठीक है गाइज, ये आपकी ग्रुप बी की गजेटेड और ये आपकी ग्रुप बी का गजेटेड नॉन मिनिस्टीरियल के अंडर में आते हैं। ठीक है गाइज, आगे बढ़ लेते हैं। तो गाइज इसमें सैलरी आपकी अच्छी खासी है। बात कर लेते हैं अब पे पे लेवल सेवन, इसमें जो आपकी सैलरी जाती है चवालीस हज़ार से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार तक आपकी सैलरी चली जाती है। इसमें आपका असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर होता है ग्रुप बी का, जिसमें आपकी एज लिमिट होनी चाहिए बीस से तीस वर्ष। अगर बात की जाए assistant section officer, intelligence bureau के अंडर में आता है, मिनिस्ट्री होती है, ग्रुप बी की ये पोस्ट है, इसमें आपकी तीस से ज़्यादा उम्र नहीं होनी चाहिए। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर यह आपका आता है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंडर, ग्रुप बी की पोस्ट है, जिसमें आपकी एज होनी चाहिए बीस से तीस साल की उम्र के बीच में। ठीक है गाइज, आगे बढ़ लेते हैं। तो गाइज इसमें आपकी ढेरों यहाँ पर दी गई है आपकी कितनी सारी जॉब है, जिसमें आप देख सकते हो, पूरी जानकारी यहाँ से देख सकते हो। मैं आपको बाद में क्वालिफिकेशन भी बताऊंगा, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन। इसमें आप सारी पोस्ट को देख सकते हो, सारी ग्रुप बी की पोस्ट है आपकी और सैलरी भी आपकी अच्छी खासी है दोस्तों। ग्रुप सी की है आपकी इनकम टैक्स वाली, ये आपकी इंपॉर्टेंट है। CBDT credit and tax information of India, CBDT के अंडर में ये जॉब आती है। तो गाइज़ ये आपकी तीस साल से ज़्यादा उम्र इसमें नहीं होनी चाहिए। ठीक है गाइज़, आगे बढ़ लेते हैं। एक्साइज इंस्पेक्टर सेंट्रल एक्साइज, तो ये आपकी ग्रुप बी की पोस्ट है, जिसमें भी आपकी तीस से ज़्यादा उम्र नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़ लेते हैं गाइज।
तो गाइज एक आपकी ये सबसे इंपॉर्टेंट है, सब इंस्पेक्टर भी आप यहाँ पर बन सकते हो। Central bureau of investigation group B की पोस्ट है, 20 से 30 आपकी उम्र होनी चाहिए। ठीक है guys, assistant enforcement sorry assistant enforcement officer directorate enforcement department of किसके अंडर में आता है? Directorate in enforcement department of revenue, assistant enforcement officer. तो ये ग्रुप बी की पोस्ट है, कम से इसमें लगभग आपकी 30 साल तक उम्र होनी चाहिए। ठीक है गाइज, ये चीज़ें भी आपकी जानकारी हो गई। आगे बढ़ लेते हैं। आगे आपका है इंस्पेक्टर भी इसमें बन सकते हो, central bureau of narcotics group B की पोस्ट है, इसमें भी आपकी 30 से ज़्यादा उम्र नहीं होनी चाहिए। ठीक है गाइज, पूरी जानकारी आप यहाँ पर देख सकते हो। ये आपका पे लेवल 6 है, जिसमें आपकी 35,000 से 1,12,000 तक आपकी सैलरी चली जाती है। ठीक है गाइज, ये जानकारी भी आप पूरी देख लेंगे यहाँ से। आपके पास में काफ़ी अच्छा मौका है इस बार दोस्तों, काफ़ी पोस्ट आपकी निकली है। ठीक है गाइज, ये भी अलग-अलग तरह की, ये आपका पे लेवल 5 है, सब तरह की पोस्ट है गाइज। ये चीज़ें भी आप देख सकते हो, मैं एक बार दिखा देता हूँ, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ठीक है गाइज, देख लेते हैं, आगे बढ़ लेते हैं। एक आपकी पे लेवल 4 भी है, इसको भी आप देख सकते हो। फिर मैं आगे बढ़ लेता हूँ, इसको आप देख लेते, देख सकते हो फटाफट। ठीक है गाइज, आगे बढ़ लेते हैं। तो गाइज ये आपकी कुछ यहाँ पर डिसेबिलिटी के बारे में दिया गया है, ये चीज़ें तो आपको पता ही होगी, आप ये डिसेबिलिटी वालों के लिए है। ठीक है गाइज, आगे बढ़ लेते हैं। तो गाइज अब बात कर लेते हैं रिजर्वेशन और वैकेंसी की। ये आपकी टेंटेटिव वैकेंसी है 6506। ये ग्रुप बी की गजेटेड पोस्ट है, इसमें दो, दो सौ पचास। ग्रुप बी की आपकी है नॉन गजेटेड 3513 और ग्रुप सी की है इसमें 2743। ठीक है गाइज, यहाँ पर रिजर्वेशन है एससी के लिए, एसटी के लिए, ओबीसी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए, एक्स सर्विस मैन वालों के लिए। तो गाइज ये आपका रिजर्वेशन की बात हो गई। ठीक है guys, vacancies for ESM are reserve for only group C as per extent of government orders. ठीक है गाइज, ये चीज़ आप समझ गए होंगे। यहाँ पर जो ये रिजर्वेशन है ये सिर्फ आपकी ग्रुप सी की पोस्ट के लिए है। ठीक है गाइज, आगे बढ़ लेते हैं। ये चीज़ें तो आपको पता होना चाहिए।
आप यहाँ के सिटीजन होने चाहिए, इंडिया के, नेपाल के, भूटान के, ये सब आपका चलेगा। ठीक है गाइज, आगे बढ़ लेते हैं। तो गाइज यहाँ पर आपकी कुछ एज लिमिट दी गई है। अगर आप उस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो जिसमें उम्र आपके 18 से 27 है, तो गाइज आप लोग यहाँ पर मतलब इससे पहले पैदा ना हुए हो और इससे बाद में ना हुए हो। ठीक है गाइज, ये चीज़ आप देख सकते हो, ये सारी जानकारी आप यहाँ से ले सकते हो। ठीक है गाइज, ये चीज़ मैंने आपको बता दी है। जिस जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करोगे अपनी एज लिमिट आप देख के यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। ठीक है गाइज, आगे बढ़ लेते हैं। तो गाइज यहाँ पर एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है। एस सी एस टी के लिए 5 साल, ओ बी सी के लिए 3 साल, पी डब्ल्यू डी के लिए 10 साल, O P W D O B C के लिए 13 साल। तो गाइज ये चीज़ आप देख सकते हो, एक्स सर्विसमैन के लिए 3 साल। ठीक है गाइज, आगे बढ़ लेते हैं। तो गाइज अब बात कर लेते हैं mode of examination. Mode of examination अगर टीयर 1 की बात की जाए तो गाइज आपका क्या होगा, 25 सवाल होंगे जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के और लगभग आपके होंगे 50 नंबर की जनरल अवेयरनेस। ठीक है गाइज, आगे बढ़ लेते हैं। जनरल अवेयरनेस की बात करें 25 सवाल 50 नंबर के, क्वांट की बात करें 25 सवाल 50 नंबर, इंग्लिश 25 सवाल 50 नंबर। एक घंटा आपका के एक घंटे का आपका पेपर होगा। और जो भी बच्चे आपके डिसेबिलिटी है जिनके साथ में, उनको 20 मिनट एक्स्ट्रा दी जाएगी आपकी। ठीक है गाइस, आगे बढ़ लेते हैं। अगर बात की जाए टीयर 2 की, पेपर 2 की, क्वांट आपका सौ न-, सौ क्वेश्चन 200 नंबर के, और आपका इंग्लिश की बात करें, आपकी इंग्लिश एंड कॉम्प्रिहेंशन 200 सवाल 200 नंबर, पेपर 3 स्टैटिक्स जिनका स्टैटिक्स वाले हैं 100 सवाल 200 number, general study finance and economics 100 सवाल 200 नंबर। ठीक है गाइज, और आपका मल्टीपल चॉइस पेपर आपका होने वाला है। आगे बढ़ लेते हैं। ठीक है गाइज, पूरी जानकारी मैंने आपको दे दी है। अगर बात की जाए टीयर 3 की, यह आपका 100 नंबर का पेपर होगा जिसमें आपको हिंदी या इंग्लिश में आप कोई भी एसे लेटर एप्लीकेशन आपको लिखने को दिया जाएगा। एक घंटे का ये पेपर होगा। ठीक है गाइज, पूरी जानकारी आपको एक ही वीडियो में मिल गई है। आगे बढ़ लेते हैं, एक जानकारी और रह गई आपकी। तो गाइज यहाँ पर आपका एक चीज़ और बताने भूल गया मैं, जब आप फॉर्म भरोगे आप अपना नंबर है, मोबाइल नंबर आप अपना केयरफुल तरीके से देंगे, केयरफुल्ली देंगे, ताकि बाद में आपको कोई भी जानकारी, अगर एसएससी आपको OFFICIAL NOTIFICATION भेजता है, कोई भी चीज़ आपको भेजता है, ताकि आपको वो टाइम टू टाइम आपका ओटीपी मिल जाए और आपको टाइम टू टाइम मैसेज मिल जाए। ठीक है गाइज, इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगले सभी पेपर के लिए आपको गुड लक। मिलते हैं अगले वीडियो में, और वीडियो को लाइक करके जाना, चैनल को सब्सक्राइब करने ला सभी गवर्नमेंट एग्जाम के ट्रिक के लिए। EXAMATIC STUDY दोस्तों हमारा चैनल है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।